लॉकडाउन 3.0 के दूसरे दिन पुलिस ने जबरदस्त कार्यवाही करना शुरू किया है। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद सलीम के नेतृत्व में निकली पुलिस टुकड़ी ने सबसे पहले गांधी मूर्ति के आसपास सब्जी विक्रेताओं को हटाया। यहां पर पूरा एक सब्जी मार्केट लग गया था, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग की भी पालना नहीं हो रही थी। इसके बाद पुलिस टीम गांधी मूर्ति पुराना बस स्टैंड, कस्टम चौराहा, बाहुबली कॉलोनी के बाद फिर से नए बस स्टैंड, सिंधी कॉलोनी व राती तलाई क्षेत्र पहुंची। इन सभी कॉलोनियों और रास्तों में पुलिस को जो भी दुकानें अनावश्यक खुली हुई मिली, उन्हें तत्काल बंद करा दिया गया। साथ ही तमाम दुकानदारों को पाबंद भी किया कि जिन दुकानों को प्रशासन की तरफ से छूट दी गई है, वही दुकानें खोली जानी चाहिए। यदि प्रशासन के नियमों की कोई दुकानदार पालना नहीं करेगा तो उसकी दुकान को सीज कर दिया जाएगा। आपको बताते चलें कि लॉकडाउन तीन में असमंजस की स्थिति में दुकानदारों ने मान लिया कि उन्हें दुकान खोलने की अनुमति मिल गई है। ऐसे में दो दिन तक शहर में कई दुकानें अनावश्यक रूप से खुल गई थी, जिन्हें पुलिस प्रशासन द्वारा समझाइश कर बंद करवाया गया। अब आपको बहुत ज़रूरी बात बता दें कि किन दुकानों को खुलने की और किन सेवाओं को जारी रखने की सरकार द्वारा छूट दी गई है, वह आप ध्यान से एक बार नहीं बल्कि दो बार देखें और सुनें। लॉकडाउन तीन में शहर में औद्योगिक क्षेत्रों में सभी उद्योग, आवश्यक सामग्री, चिकित्सीय एवं पैकेजिंग इकाइयाँ, आटा, दाल, चक्की आदि निर्माण कार्य जहां पर श्रमिक कार्यस्थल पर ही रहें, दुकानें आवश्यक वस्तु ही सिर्फ, चिकित्सीय शैक्षणिक किताबें, एकल स्थित दुकान, मोहल्ले में एकमात्र दुकान, नुक्कड़ दुकानें, electrician, plumber, carpenter, courier, postal सेवाएं, ई कॉमर्स, होम डिलीवरी कार्यालय केवल आवश्यक सामान हेतु। आवासीय परिसर में रख रखाव सेवाओं वाली दुकानें खोलने की अनुमति है। इसी तरह ग्रामीण क्षेत्र में सभी उद्योग, निर्माण, दुकानें, बाजार सेवाएं, निजी कार्यालय मात्र 33 प्रतिशत स्टाफ के साथ। सरकारी कार्यालय में उप सचिव स्तर तक सभी अधिकारी एवं अन्य कर्मचारी की उपस्थिति रहेगी सिर्फ 33 प्रतिशत के साथ अनुमति दी गई है। इनके अलावा किसी भी सेवा या दुकान को खोलने की अनुमति नहीं है, इसलिए किसी भी तरह की असमंजस स्थिति ना रखें, अपना व अपने परिवार का ध्यान रखें और जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन का सहयोग करें। Ravi Rathore, Goldie Gofan TV, Banswara. दर्शकों, हमें आपसे उम्मीद है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ाएंगे और हम आप तक पहुंचाएंगे खबरों की दुनिया से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट।